आपका स्वागत है आज के से वीडियो में देखेंगे उत्तर प्रदेस में जो कि स्वच भारत मिसन के तहत जो रेट्रोफिटिंग सर्वे चल रहा है उसको अपने हम पोर्टल या अपने कम्पूटर पर कैसे देखेंगे साथ में ये भी देखेंगे कि जैसे हमें कोई लिस्ट निकालनी है जो भी रेट्रोफिटिंग सर्वे की एप्लिकेसन के माद़ें से लिस्ट होती है उसको हम पोर्टल से आसानी से कैसे प्रिंट कर सकते हैं क्या आईडी पासओर है कैसे लॉगिन करेंगे सारे चीज़ अब यहां पर दिखाएंगे जो की पंचैसा है गाउं में क्या कर रहा है कि जो एप्लिकेसन के माद़ें सर्वे कर रहे हैं सेकेंड फेस का उन्होंने लगवग कंप्रेट भी कर लिया तो अब उसको पोर्टल पर कैसे देखेंगे क्या एडिट कर सकते हैं कोई चीज या नहीं इसके लिए सबसे पहले आपको Google Chrome Browser में आना है और यहां पे आपको टाइप करना है sbm.upprd.in लिंक आपको discussion में मिल जाएगी नहीं तो आप Google Chrome पे टाइप करिए और इंटर प्रेस करिए sbm.upprd.in ठीक है इतना टाइप करने के बाद इंटर आप प्रेस करेंगे जैसे और इस तरह से इंटर फेस दिखेगा और यहां पर देखें के लॉग इन करने का टैप है तो simply आपको इसी पर क्लिक करना है जैसे यह आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखें इस तरह से यहां पर यूजर आइडी और पासवर्ट का उप्सन आ रहा है तो यूजर चेंज कर लिया होगा कुछ लोग भूल चुके होंगे जो आपका पीए डैस सच्वाले कोड होता उसको आपकी यूजर आइडी होगी और उसके पासवर्ट आपके पास होगा अगर नहीं है तो आप यहां पर फॉर्ट पासवर्ट का एक उप्सन है तो simply आप उस पर क्लिक करेंगे तो हो जाएंगा थिक अगिन जो जैएंगे तो चलिए मैं यहां पर डाल देता हूं डालने के बाद आप यहां पर लोग इन वाला टैब है इस पर क्लिक करते हैं जब आप suspension करेंगे तो आप ईूजर आइडी डालेंगे उसके बाद मोई नंबर आटोमेट फिल हो जाएगा फिर ओटीपी जाएगा ओटीपी के बाद आप यहां पर वेरीफाई करके रिकवर कर सकते हैं अपना पासवर्ड चलिए मैंने यहां पर अपना लॉग इन कर लिया लॉग इन करने के बाद कुछ इस तरह से डैसबोर्ड आपके सामने खुलेगा बेक्तिका 144 सर्वे डैसबोर्ड और यहां पर 84 सेकेंड का पूरा यहां पर दिखेगा आप ग्राम पंचाय दिखेगी कॉर्णर पर आपका नाम दिखेगा और यहां पर नॉस्ट्रसी सर्वे जो हैं वो दिखेंगे और रिट्रोफिट अपचएर रुओवा यहां पर आप दिखेगे कि जो आपने फीट किया अपण से सारी चीजे वहां पर क्या होता है अपली के में SeráReally को 답 कुछ चीज енियुक हट जाती लेकिन यहां पर सार微 करने च्ब्लिछे कर पाएंगे जैसे कि आपने फेई कर किया था तो यहां पर दे देख पाएंगे असानी से चलिए अभी हाँ हमको दिखाते हैं कि किस तरह से यहां पर देखें जैसे कि लिए सर्वे यहां पर फेजबन जो फस्ट टैब है बैक्तिगा सौचाले रेट्रोफेटिंग सर्वे 222 फेश सेकेंट इस पर क्लिक करने से पहले में आपको यहां पर जो में टैव है रेट्रोफेटिंग सर्वे डैसबोर्ड देखें फर क्लिक करना है ठीक है तो इसमें क्या होता है कि जो रिपोर्ट्स होगी वो पहले डाइग्राउं ब्लॉक्स में यहां पर बनके आ जाएगी आप मोटा मोटा यहां पर देख पाएंगे कि जो आपकी यह अप्लोट करते हैं सर्वे के समय फोटो का इसें आगर किसी कर दिया है वहां पे सर्वे कर दिया विदाओट फोटो प्लोड nucleus होगा उसको आपको बाद में करना भी पड़ सकता है क्योंकि यहाँ पर मेनुवली इनम किलियर लिखा है कि जो बादेदा करन अपलोड किये गई या लेकिन अपडेट नहीं हुआ है तो यहाँ पर उनकी संख्या दरसाई गई है अभी हम इसको क्लिक करके भी दिखाएंगे इससे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर जो टेबल्स है उसके लिए अपने यहाँ का डेटा जिसे आपको देखना है कैसे देखेंगे नीचे स्कॉल करेंगे आपकी यहाँ पर जीपी लिखी होगी नहीं तो नहीं दिखेंगे बैक स्टेप आएंगे तो आपके पूरे ब्लाग में जितने भी ग्राम पंचायते हैं वहाँ पर भी अगर कोई सर्वे हुआ होगा नौसरजित का तो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे अगर फिर एक स्टेप और बैक करेंगे तो आपको अपने ब्लॉक लेवल पर जितने भी आपकी डिस्टिक पर ब्लॉक हैं सारे ब्लॉक लेवल कर डेटा यहाँ पर सो हो जाएगा जैसे यह अभी देखिए आप यहाँ पर दिख रहा है अगर आपको दूसरा पर चेक करना है या किसी पार्टिकलर ग्रांपनचैथ को देखना है तो आप उसी ग्रांपनचैथ के उपर क्लिक कर देंगे तो उसका डेटा यहाँ पर खुल जाएगा इस तरह से आप next page पर जाते रहेंगे तो सारा data जितने भी आपके यहाँ ग्राम पंचायत होंगी सारा खुल जाएगा अब मालीजी आपको block wise देखना है तो जो आपको वहाँ पर back वाला एक option है इस तरह से आपकी ग्राम पंचायत कर देख सकते हैं फिर back में जैसे click करेंगे तो जो block होंगी ब्लाक में जितने भी नौसरजित यानि नए पात्र सौचाले के लिए आविदन किये गए होंगे उस application के माध्यम से तो यहाँ पर आपका data दिखेगा अगर एक step और आप back आते है जैसे कि आप किसी भी डिस्टिक का particular print करना चाहते है या आपने यहां का तो भी यहां पर download Excel sheet का और print करने का दोनों अपसे आप कर पाएंगे चलिए हम यहां पर ब्लॉग करते हैं ब्लॉग करने के बाद अब कुछ इस तरह से जो second वाला टेफ है retrofitting survey अनमोधन report आप इस त कितना amount कितना budget है और कितने सचाले अभी यूज में हैं अन्यूज में एक कितना पैसा आपके यहां पर लगेगा अब यहां पर देखते हैं कि आप किसी अविदक का विवरण यहां पर प्रिंट करना चाहते हैं मालीजिए application में आपना data नहीं प्रिंट कर सकते हैं लेकिन य यहां पर देख पाएंगे तो आप यहां पिर उसी टाइम में आएंगे virtue के मुझे कर तो यहां से इसारा डेटा देख पाएंगे आपके जितना target होगा ग्राम पंचायत में पूरा data आपके यहां पे खुल जाएगा और print वाले option पर click करेंगे तो आसानी से जो आपके ग्राम पंचायत के retrofitting का survey है वो आप 2-4-6 phase में पूरा प्रिंट कर पाएंगे application में क्या होता प्रिंट टरने का option नहीं आप data को वहीं पे survey कर सकते हैं या note करने में दिक्कत होती है तो आप चाहें तो इसको एक अलग से PDF में पूरा data प्रिंट कर लें फिर उसके बद आप टिक कर लें कि कौन सा survey किस ग्राम पंचायत का है particular एक ग्राम पंचायत में अनिक गाउं होती है तो समझ में नहीं आता यह कहां पर है किसका सोचाल है तो आप ऐसे इसको निकाल लीजे उसको एक टिक मार कर लीजे तो आसानी होगी survey करने में अगर आपके यह भी uncompleted है तो इस तरह से अपने portal में देख पाएंगे सारी चीजे और खुद से यहाँ पर tabs में क्या-क्या mention है सारी चीजे आप यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे अपने ID password का प्रियोग करके और यहाँ पर random जो post tag किया गया है वो दिखेगा पंचायत जिन्होंने अभी तक post geotag या print geotag नहीं किया वो भी दिखेंगे तो यह कुछ देखने का process है यहाँ पर और जो phase 1 का survey था अब उस application पर नहीं खुलता है जो आपने पहले कर दिया लेकिन आप portal पर आपकी ID पर आप सारी चीजे दिखेंगे आप अगर देखना चाहते है पहले का survey तो यहाँ पर फेज 1 पर किलिक करेंगे उसके बाद दाभारती आविदो का view run पर किलिक करेंगे उसके बाद second tab जो होता है फर्स tab होता है retrofitting वीवरांट तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि जो आपने पहले survey किया था जो target था वहाँ से देख पाएंगे 144 उपयोग में है या अनुपयोग में यहाँ पर जब select करेंगे तो वही detail खुल किया आएगी जो आपने वहाँ पर फिल किया होगा तो यह मतलब पहले का survey भी आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इस तरह से यह portal पे अपने ID password से login करिए और देखे कि आपका यहाँ पर survey क्या है अब बात करते है edit या चेंजमेंट की जैसे कि मान लिचे किसी का survey गलत हो गया है तो वो क्या कर सकता है कि यहाँ पर edit या बदलाओ कुछ संभव हो है कि नहीं अभी तो इस portal में क्यों visual ही process है कि यहाँ आप अपने survey को यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी इस्तिति क्या है dashboard में सारी चीज़े विजिवल है लेकिन अभी edit करने का यहाँ पर option नहीं है कि आप इसको यहाँ से back करें अभी यहाँ पर पोटल पर नहीं है आपके पोटल पर यहाँ पर विजिवल होगा कि जो बादेता के कराण अभी तक अपडेट नहीं की गई है फोटो यह दिखेगा हो सकता है अगर आपने ऐसा कर दिया है तो आपको फोटो अपडेट करनी पड़ेंगी हाला कि application में तो दिखा रहा है कि सब कुछ continue सही है लेकिन यहाँ पर साप साप लिखा है तो अगर आपके पास application है तो फोटो पर पर यहाँ पर पर कैसे देखना अपनी कंप्यूटर पर और आप खुद से login करिए और यहाँ पर देखने का प्रयास करिए किस तरह से देखना इसकी लिंक का आपको discussion मिल जाएगी आप वहाँ से भी आ सकते हैं या sbm.up.g.g.in पर क्लिक करके आ सकते हैं इसके साथ और भी पंचायत के पोटल है जो यही आईडी पासवर्ट के साथ आपने पोटल पर लॉग इन कर सकते हैं और उत्तर पर देशके जो यहां